हेलो एवरीवन, ये वीडियो जो है वो CLASS 5 के स्टूडेंट्स के लिए है और CLASS 5 में आज हम लोग साइंस का लेसन 2 करने वाले हैं। लेसन 2 में आपको है adaptation, how to, how animal survive, यानी कि इसमें हम लोग एडेप्टेशन के बारे में पढ़ने वाले हैं, जो ढलने की प्रक्रिया होती है उसके बारे में, कैसे जानवर सर्वाइव करते हैं। देखिए, पौधों की तरह ही जानवर भी जो है पूरी दुनिया में पाए जाते हैं। वे लोग जो है आपको गर्म रेगिस्तान हो या फिर पोलर बियर का, पोलर रीजन्स हो, ध्रुवीय क्षेत्र हो, भूमि हो या फिर जल हो, हर जगह जानवर पाए जाते हैं। और जो जानवरों का प्राकृतिक आवास होता है उसको हम लोग हैबिटेट कहते हैं। जानवरों को उनको हैबिटेट के बेसिस पर हम लोग अलग-अलग कैटेगरी में बांटते हैं। जैसे पहले होते हैं टेरेस्ट्रियल एनिमल्स, ये वो जानवर होते हैं जो कि भूमि पर रहते हैं, जैसे कि हाथी हो गया, बाघ हो गया, शेर हो गया, ये सारे टेरेस्ट्रियल एनिमल्स में आएंगे। वहीं हो गया एक्वेटिक एनिमल्स, ऐसे जानवर जो कि आपको जल में रहते हैं, जैसे कि मछली हो गया, कछुआ या केकड़ा वगैरह, ये सब जलीय जीव हैं। अब बात करते हैं हम एम्फीबियंस यानी कि उभयचर की, ये दोनों जगह रहते हैं, जल, ज़मीन पर भी रहेंगे और भूमि पर भी रहेंगे। इसमें आपको मेंढक या फिर आपको सैलामेंडर्स वगैरह आते हैं। सैलामेंडर होता है ना जिसको हम लोग खाते भी हैं, बहुत सारे लोग सैलामेंडर खाते हैं, वैसे ये आपको जहरीला होता है। एर्बोरियल एनिमल्स होते हैं जो कि आपको, अ, पेड़ पर रहते हैं, ठीक है, ज़्यादातर समय इनका पेड़ पर बीतता है, जैसे कि मंकी या चिंपैंजी हो गए, ये सारे जो हैं आपको एर्बोरियल एनिमल्स की कैटेगरी में आते हैं। वहीं बात कर लें हम एरियल एनिमल्स की, तो ऐसे जानवर जो कि आसमान में रहते हैं, उड़ते हैं, उनको हम लोग एरियल एनिमल्स कहते हैं, जैसे कि चिड़िया, बटरफ्लाई, चमगादड़ वगैरह। एडेप्टेशन होता क्या है, तो एनिमल्स के जो हैं कुछ खास फीचर्स होते हैं जो कि उनको उनके आसपास के इन्वायरमेंट पर रहने में मदद करते हैं, और ये फीचर्स एक दिन में नहीं आते हैं। जैसे देखिएगा कि ला-, कैमल का क्या होता है, एक हम्प होता है, तो वो एक दिन में नहीं आता है, उसको बनने में समय लगा है, हज़ारों सैकड़ों वर्षों में कैमल की जो प्रजाति है उसने अपने आप को अडेप्ट किया है। तो ये जो आपको खास गुण डेवलप करना, करने की प्रक्रिया होती है अपने अंदर, जिसके कारण हम अपने आसपास में सर्वाइव कर सकें, इसी प्रक्रिया को हम लोग एडेप्टेशन यानी कि ढलना कहते हैं। एडेप्टेशन जो है हम अपने हैबिटेट के अकॉर्डिंग कहते हैं, करते हैं। जैसे कि हम लोग यहाँ पर पढ़ लेते हैं टेरेस्ट्रियल एनिमल्स कैसे है, उम, एडेप्ट करते हैं अपने आप को। जैसे कि आपको हाथी या फिर आपको शेर या टाइगर वगैरह हैं, देखिएगा कि इनका जो होता है आपको पैर काफ़ी ज़्यादा <clears throat> strong होता है, जिससे कि वे ज़मीन पर आसानी से चल सके या फिर भाग सकें। इसके अलावा इनके पास फेफड़े होते हैं सांस लेने के लिए। हमारे पास एक विकसित नर्वस सिस्टम, तंत्रिका तंत्र भी होता है, ज्ञान इंद्रियाँ भी होती हैं, ताकि हमारे आसपास में जो चेंज हो रहा है उसको हम महसूस कर सकें। कुछ जानवरों के शरीर पर आपके स्केल्स होते हैं, जैसे कि सांप को देखिएगा वो क्या करता है, स्केल्स की मदद से रेंगता है। टेरेस्ट्रियल एनिमल्स जो हैं वो हर जगह रहते हैं, चाहे वो मरुस्थल हो, पहाड़ी एरिया हो या फिर पोलर रीजन्स हो, ध्रुवीय क्षेत्र हो। डेजर्ट्स की अगर हम बात करें, जो मरुस्थल होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा आपको सूखे और वहाँ पे गर्मी होती है बहुत ज़्यादा, वहाँ पे मुख्यतः कैमल पा-, पाए जाते हैं। They have, अगर कैमल्स की बात करिए तो उनका जो चमड़ा होता है वो बहुत ही मोटा होता है और उस चम-, चमड़े पर जो है कम, बहुत कम बाल होते हैं, जिससे कि जो है वो अपने शरीर से ज़्यादा वाटर नहीं लूज़ करता है। इसके अलावा जो है उसके कुछ खास ऑर्गन्स होते हैं, जैसे कि, अ, मैंने बताया हम्प होता है कैमल का, जो जिसको हम लोग क्या कहते हैं कुबड़, वो आप उसमें आपको वो स्टोर करके रख सकता है अपना फूड। और इसके अलावा इसका पैर भी जो है वो गूदेदार होता है, जिससे कि ये आसानी से, अ, मरुस्थल में चल पाता है। इसके अलावा पोलर पोलर रीजन्स की अगर बात करें ध्रुवीय क्षेत्रों की भी, तो ऐसे क्षेत्र जो होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा ठंडे होते हैं। यहाँ पे जो है पोलर बियर या याक वगैरह पाए जाते हैं। इनके शरीर पर जो है आपको बाल का बहुत मोटा परत होता है, जिससे कि इनका शरीर गर्म रहता है। और ठंड के दिन में ये लोग क्या करते हैं, आपको जो इनके शरीर के अंदर स्टोर्ड फैट रहता है उसी से अपना काम चलाते हैं, हाइबरनेशन में ये लोग चले जाते हैं। अब बात करते हैं हम एडेप्टेशन एक्वेटिक एनिमल्स की, जो जलीय जीव हैं उनका जो ढलना होता है वो किस प्रकार होते हैं। तो देखिएगा जो आपके आ, आ, कुछ जीव होते हैं, जैसे मछली को ही देखिएगा तो उनके फिन्स होते हैं जो कि उनको तैरने में मदद करते हैं। इनके गल्फर होते हैं जो कि उनको सांस लेने में मदद करते हैं। मछली हो गई या केकड़ा हो गए, वहीं अगर व्हेल या फिर डॉल्फिन की बात करें तो ये लोग जो है गल्फर से नहीं फेफड़े से सांस लेती हैं। इनके शरीर भी जो होता है एक खास शेप का होता है जिसको स्ट्रीमलाइंड शेप कहते हैं, धारा रेखीय शरीर, जो कि इनको तैरने में मदद करता है। एम्फीबियंस के एडेप्टेशन की अगर बात करें तो एम्फीबियंस का जो आपको स्किन होता है वो नम रहता है, जिससे कि वे पानी में सांस ले पाते हैं। इसके अलावा उनके पास फेफड़े भी होते हैं, जब वे ज़मीन पे आते हैं तो फेफड़े से सांस लेते हैं। इनका पैर भी अगर देखिएगा तो वो वेब्ड फीट होता है, जालीनुमा फीट होता है, जिससे कि इनको तैरने में मदद मिलती है। एम्फीबियंस का जो बैक एरिया, बैक लेग्स होते हैं, पीछे के जो पैर होते हैं वो काफ़ी स्ट्रांग होते हैं, जिससे कि ये लंबी छलांग लगा पाते हैं और ज़मीन पर चल पाते हैं। इसके अलावा हम बात करते हैं अर्बोरियल एनिमल्स के एडेप्टेशन की, तो आप देखिएगा जो आपको बंदर वगैरह होते हैं ना, इनका आर्म्स जो होता है, बाँह बहुत स्ट्रांग होता है, जिससे कि आसानी से ये किसी भी पेड़ की टहनी को पकड़ लेते हैं, या इनका जो आपको पैर होता है या जो पूंछ होता है वो भी आपको आसानी से किसी पेड़ की शाखा में लपेटा जाता है, जिससे इनके शरीर का बैलेंस बनता है। अब बात करते हैं हम एरियल एनिमल्स के एडेप्टेशन की, तो जो हवा में रहने वाले जीव हैं उनका, हवा में रहने वाले जीव मतलब क्या, चिड़िया वगैरह का, तो इनके पास पंख होते हैं जिससे कि ये उड़ पाते हैं। इसके अलावा इनका शरीर का जो हड्डी होता है वो बिल्कुल खोखला होता है, जिससे इनका शरीर हल्का रहता है। और इनका शरीर भी जो है बोट शेप्ड या स्ट्रीमलाइंड होता है, धारा रेखीय होता है, जिससे जिस जिसके कारण जो है ये हवा को काट कर आसानी से निकल पाते हैं। अब बात करते हैं हम एडेप्टेशन बिहेवियर की, तो कुछ जानवर जो होते हैं वो आपको अलग तरीके के बिहेवियर को शो करते हैं अपने एडेप्टेशन को दिखाने के लिए। जैसे कि पहला है हाइबरनेशन। हाइबरनेशन क्या होता है, एक लंबी सी नींद होती है जो कि मतलब छः महीने तक समझिए कि कोई जानवर सोया ही रह जाता है। पोलर बियर या फिर लिजार्ड या फ्रॉग में ये पाया जाता है हाइबरनेशन का जो आपको प्रक्रिया होता है, ये लोग ये करते हैं। समर के टाइम पर जो है ये क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा भोजन ग्रहण कर लेते हैं और ठंड के मौसम में ये पूरा का पूरा ठंडी का मौसम सोकर गुजार देते हैं उसी फूड के सहारे। इसके अलावा होता है एस्टिवेशन। कुछ ऐसे जानवर होते हैं डेजर्ट में जैसे कि स्नेक्स, ये लोग क्या करते हैं कि आपको लंबे स्लीप में चले जाते हैं समर के दिनों में, ठीक है। विंटर के दिन में गए तो हाइबरनेशन, और समर के दिन में वही लॉन्ग स्लीव पर गए तो क्या हो गया, एस्टिवेशन हो गया। तो ये प्रवृत्ति जो है वो आपको स्नेक्स वगैरह में पाई जाती है, जो कि डिजर्ट एरिया में पाए जाते हैं। इसके अलावा होता है माइग्रेशन, इसको हम लोग प्रवास भी बोलते हैं। जो आपकी चिड़िया होती हैं या आपको जो बहुत ठंडी जगहों पर पाए जाने वाली चिड़िया होती हैं जैसे साइबेरिया वगैरह, तो वहाँ पे जब ठंड का मौसम आता है तो ये लोग वहाँ पे नहीं रह पाते हैं क्योंकि वहाँ सीवर ठंड पड़ता है। तो इसीलिए वो वहाँ से अपना घर छोड़कर और हज़ारों किलोमीटर की दूरी तय करके दूसरे जगह पर भोजन और आवास की तलाश में आ जाती हैं और जैसे ही जो है वो मौसम ख़त्म हो जाता है तो वापस वो अपने देश लौट जाती हैं। ये जो आपको मास मूवमेंट है चिड़िया का एक साथ कोल्डर एरिया से आपको वार्मर एरिया की तरफ, इसको हम लोग माइग्रेशन कहते हैं। इसके बाद आता है एडेप्टेशन फॉर प्रोटेक्शन, यानी कि अपने सुरक्षा के लिए जानवरों ने क्या ढलने की प्रवृत्ति अपनाई है। तो देखिए हमको पता है कि जानवरों का जो है शिकार कर लिया जाता है या दूसरे जानवरों के द्वारा भी खा लिया जाता है, इसीलिए भी उनको अपने आसपास अपने शत्रुओं से सुरक्षित रहना ज़रूरी है। सबसे पहले जो ये आपको प्रॉपर्टी शो करते हैं वो है कमोफ्लेगिंग का। ये कमोफ्लेगिंग क्या होता है, ये जो अपने आसपास हम लोग जो है इस तरीके से कलर जान, जानवरों को प्राप्त हुआ है कि वो अपने आसपास के सराउंडिंग में ब्लेंड हो जाते हैं, दिखाई नहीं पड़ते हैं। जैसे कि देखिएगा टिड्डा होता है वो हरे रंग का होता है और हरा घास में रहता है, तो जल्दी दिखाई नहीं पड़ेगा अपने शत्रु को, कोई उसका शिकार नहीं करेगा। तो ये जो प्रक्रिया होती है इसी को हम लोग कमोफ्लेगिंग कहते हैं। और ऐसे जानवर जानवर जिनमें ये प्रवृत्ति पाई जाती है उनको हम लोग कमोफ्लेग कहते हैं। इससे जो है वे अपने शत्रुओं से सुरक्षित रहते हैं। वहीं जो है सेल्स और स्पाइंस भी होते हैं, जैसे देखिएगा साहिल वगैरह का कांटा होता है शरीर के ऊपर, या फिर कछुआ देखिएगा उसके शरीर के ऊपर सेल होता है। ये जो होता है उसको उसके जानवरों से बचाने में मदद करता है, कोई इसका ऊपर हमला कर दिया तो उसको असर नहीं पड़ेगा, या फिर जो है ये आपको कांटा चुभा कर भी जो है वहाँ से भाग सकते हैं या अपने शत्रु को नुकसान पहुँचा सकते हैं, वो घाव दे सकते हैं और अपनी रक्षा कर सकते हैं। पॉर्क्यूपाइन और हेजहॉग के भी शरीर पर जो है बड़े बड़े आपके स्पाइंस पाए जाते हैं। वहीं स्ट्रॉन्ग लेग्स भी होते हैं कुछ जीवों के, जैसे कि डियर हो गया या जिराफ या ऑस्ट्रिच, इनके पैर काफ़ी मजबूत होते हैं जिससे कि ये काफ़ी तेज भाग सकते हैं और किसी भी खतरे से जो है अपने आप की सुरक्षा कर सकते हैं। इसके अलावा होता है पॉइजन यानी कि डंक। कुछ आपके जीव होते हैं जैसे कि मधुमक्खी वगैरह या हड्डा वगैरह, इनका क्या होता है कि डंक होता है इनमें, और ये क्या करते हैं कि डंक से जो है जैसे कि अगर कोई इनको नुकसान पहुंचाए या परेशान किया तो उसको ये डंक मार लेते हैं और अपनी उससे रक्षा करते हैं। अब बात करते हैं एडेप्टेशन फॉर फूड के लिए, यानी कि भोजन के लिए जो ढलना है, तो जानवरों को हम उनके फूड बेसिस के बेस फूड के बेसिस पर जो है कई के, पाँच कैटेगरी में मुख्यतः बांटते हैं। पहला होते हैं हार्बीवोरस, जिनको हम लोग शाकाहारी कहते हैं। इनमें वे जानवर आते हैं जो जो केवल पौधे और पौधों से बने हुए उत्पादों का ग्रहण करते हैं, जैसे कि आपको गाय, भैंस, हिरन वगैरह हो गए। इनका जो सामने का दांत होता है वो काफ़ी तेज होता है, जिससे कि ये घास वगैरह को तोड़ पाते हैं और उसको चबा पाते हैं। दूसरे कैटेगरी होता है कार्निवोरस यानी कि मांसाहारी की, ये दूसरे जानवरों के मांस को खाते हैं। इनमें आपको लायन, टाइगर वगैरह आते हैं। इनके सामने का दांत जो होता है वो काफ़ी शार्प होता है, जो कैनाइंस होते हैं, जिससे कि ये अपने शिकार को पकड़ सके और उसको फाड़ सके मांस को। इसके अलावा होते हैं ऑमनीवोरस, जिनको हम लोग सर्वाहारी बोलते हैं। ये दोनों चीज़ खाते हैं, प्लांट को भी और जीवों को भी, दूसरे जानवरों को भी। ये इनमें आपको मुख्य रूप से क्रो, बियर ये सब आते हैं, ह्यूमन बीइंग भी इसमें आते हैं।
इसके अलावा आते हैं पैरासाइट। पैरासाइट ऐसे जीव होते हैं परजीवी जो दूसरे शरीर, दूसरे जीव के कांटेक्ट में आकर अपना भोजन प्राप्त करते हैं, जैसे कि मच्छर हो गया। मच्छर हमारे शरीर के कांटेक्ट में आता है और हम ही से अपना भोजन प्राप्त करता है तो वो एक पैरासाइट हो गया, या खटमल होता है जो बेड बग्स होते हैं, ये सारे जीव जो हैं वो आपको पैरासाइट्स कहलाते हैं। हमारे ब्लड में भी एक पैरासाइट पाया जाता है जो कि टेप वॉर्म है, ये अच्छा पैरासाइट होता है, हमारे शरीर के लिए न्यूट्रिशियस होता है। इसके बाद होता है स्कैवेंजर्स, मृतजीवी। ये क्या करते हैं कि मरे हुए जानवरों को खाते हैं और जंगल को साफ रखने का काम करते हैं, जैसे कि इसमें वल्चर, वल्चर या हॉक वगैरह आते हैं, इनका भी सामने का दांत जो होता है वो, सामने का जो चोंच होता है वो काफ़ी स्ट्रांग होता है, जिससे कि ये मांस को फाड़ने में मदद मिलता है। अब टिक द करेक्ट ऑप्शन आप, आप लोग कर लीजिए। The animals that have boat shaped body is, इसमें आप बर्ड कर लीजिए, बर्ड के आगे टिक मार लीजिए। Animals that live both on land and water, amphibian के आगे टिक मार लीजिए। A polar bear lives in polar region, polar के आगे टिक मार लीजिए। Deep sleep from of some animals during winter, hibernation के आगे टिक मार लीजिए, hibernation. The animals which colour merge, इसमें आप क्या कर लीजिए, जेब्रा के आगे टिक मार लीजिए। फिर इन द ब्लैंक्स को आप हेल्प बॉक्स से देखकर भरिएगा। The natural home of animal is habitat, first वाले में आप हैबिटेट भर लीजिए। एलिफेंट क्या है, एक टेरेस्ट्रियल एनिमल है, <clears throat> हाँ, लेकिन यहाँ पे आप हर्बीवोरस भरिए, ऑप्शन के अकॉर्डिंग चलिएगा तो हर्बीवोरस भरिए। Animals that live in water are called aquatic भर लीजिए इसमें थर्ड वाले में। Butter bird and butterflies are aerial, aerial भर लीजिए फोर वाले में। और फाइव में जो है आप क्या भर लीजिएगा, हर्बीवोरस फाइव वाले में भरिए। और ठीक है, सेकंड वाले में आप भर लीजिए टेरेस्ट्रियल एनिमल। ठीक है, फिर से बोल देती हूँ, फर्स्ट में आपको भरना है हैबिटेट, दूसरे वाले में भरना है टेरेस्ट्रियल एनिमल। एनिमल आपको अपने से जोड़ना पड़ेगा क्योंकि ऑप्शन के अकॉर्डिंग सही नहीं जा रहा है, तो इसलिए फिर से मैं भरवा रही हूँ। टेरेस्ट्रियल एनिमल भरिएगा फिर से। Animals that live in land, इसमें, इसमें आप क्या करिएगा, एक्वेट लिव्स ऑन वाटर, इसमें आप एक्वेटिक भरिएगा। फोर वाले में क्या भरिएगा आप, फोर वाले में आप भरिएगा एरियल, ठीक है, और फाइव में आप भरिएगा हर्बीवोरस। चलिए ट्रू फॉल्स बताती हूँ। Leech and by bugs, bugs होना चाहिए यहाँ पर, live on the land, leech and, तो इसको आप फॉल्स भर लीजिए। Vulture and hawks are the example of carnivorous, नहीं, इसको भी आप फॉल्स भर लीजिए। Desert are hot and dry place, इसको आप ट्रू भर लीजिए। Polar regions are quite hot, इसको आप फॉल्स भर लीजिए। Monkey gibbon and chimpanzees are some arboreal animals, इसमें आप ट्रू भर लीजिए। आप लोग को होमवर्क में ये वाला एक्सरसाइज पूरा करना है और इस चैप्टर को रीडिंग डालना है। रहने देते हैं आज के लिए इतना ही। Thank you very much.